तो ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है जो NFL national fertilizer limited में जॉब करने को लेकर सोच रहे हैं। ये वीडियो उन सारे स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि एनएफएल में अगर जॉब करने के लिए सोच रहे हैं तो सबसे पहले उनके लिए ये जानना इम्पोर्टेंट है कि इसका job profile क्या होता है और सैलरी कितने पर मंथ दिया जाता है, और उससे भी इम्पोर्टेंट है कि सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या है और skill test और docouments verification क्या रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये इस वीडियो में हम आपको सारे इन्फॉर्मेशन Step by Step देने वाले हैं। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं एनएफएल के job profile के बारे में। और ये जो job profile हम बताने वाले हैं ये बिल्कुल तो दोस्तों, अगर इस वीडियो में हम nfl je की अगर हम बात कर ले तो nfl je job profile के बारे में अगर हम बताना चाहेंगे तो सबसे पहले इन्हें राजशाहियों का जॉब कहा जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं कि एनएफएल में अगर जेई का आप लोग जॉब कर रहे हैं तो इन्हें राजशाहियों का जॉब कहा जाता है। और ये जो हम आपको इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं ये बिल्कुल कहीं गूगल क्रोम से देखने के बाद या यूट्यूब पे सर्च करने के बाद नहीं बता रहे हैं। ये बिल्कुल आप इतना जान लीजिए कि जेई के द्वारा आपके जितने भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, जेई के द्वारा जो बताए गए हैं वो इन्फॉर्मेशन हम आपके बीच शेयर करते हैं। तो सबसे पहले job profile की अगर हम बात कर लें यहाँ पे, तो इनका जो job profile रहने वाला है वो बिल्कुल फ्रेंड्स बहुत ही शानदार रहता है। और इनका वर्क ये होता है कि जिस प्लांट में ये जॉब कर रहे हैं उस प्लांट का रख रखाव से लेकर हैंडलिंग तक का जो काम होता है जेई का ही काम होता है, इसीलिए इन्हें प्लांट ऑपरेटर के नाम से भी जाना जाता है। तो और अगर जेई का अगर हम बात कर ले तो उस प्लांट में जितने भी लेबर्स काम कर रहे हैं या एमटीएस काम कर रहे हैं उन सभी का रख रखाव या उनसे कितना काम हुआ है, कितना और काम करवाना है, ये सारे का डाटा जो है वो जेई को ही तैयार करके और आगे सेंड करना रहता है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि जेई का जॉब किस प्रकार हो सकता है, चाहे वो किसी भी विभाग से हो, चाहे वो प्रोडक्शन के क्यों ना हो या इलेक्ट्रीशियन के हो या इंस्ट्रूमेंटेशन के या किसी भी जो अपने ट्रेड्स के हो, उनका यही काम होता है कि उनके अंदर जितने भी लेबर्स या एमटीएस या टेक्नीशियन जो भी काम कर रहे हैं उनका रखरखाव, देखभाल, कितने लेबर आज काम किए हैं, उन सभी का सभी जेई का ही काम होता है।
ये सब।
तो आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि जेई का किस प्रकार काम रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं सैलरी के बारे में। अगर हम यहाँ पे nfl je salary की बात कर ले तो बहुत सारे यूट्यूब या गूगल क्रोम पे आपको मिलते होंगे चौबीस हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार या कहीं पे छप्पन हज़ार मिलते होंगे। तो आज जो हम आपके बीच बताने वाले हैं ये बिल्कुल एग्जैक्ट बताने वाले हैं जो इन हैंड उनको सैलरी दिया जाता है। सबसे पहले अगर हम बात कर ले ट्रेनिंग पीरियड में, तो ट्रेनिंग पीरियड में इनको तेईस हज़ार रुपया दिया जाता है। और जैसे ही ट्रेनिंग ख़त्म हुआ तो ट्रेनिंग ख़त्म होने के साथ ही इनको यहाँ पे पैंतालीस हज़ार समथिंग रुपीज़ इनको प्रोवाइड करवाई जाती है NFL के द्वारा। तो ये फ्रेंड्स जो आप लोग डाटा देख रहे हैं ये बिल्कुल एग्जैक्ट सही है, ठीक है फ्रेंड्स। और इनको बहुत सारे अलाउंस दिए जाते हैं। ये जैसे जो प्लांट में जॉब कर रहे हैं उस प्लांट में वहाँ के जितने भी facilities हैं वो इनको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, चाहे जूस से लेकर न्यूज़पेपर तक इनको सारे खर्च दिए जाते हैं। ओवर टाइम अगर एक घंटा भी हो गया तो उनका एक्स्ट्रा चार्ज इनको दिया जाता है। सभी जोड़ के अगर सैलरी की अगर हम बात कर ले तो इनका छप्पन हज़ार के करीब सैलरी बिल्कुल फ्रेंड्स सही आप लोग सुन रहे हैं पहुँच जाता है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि इनका सैलरी कितना शानदार रहने वाला है। अब देखिए नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात कर ले skill test को लेकर, तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप जिस भी पोस्ट में आपने फॉर्म भरा है तो सभी का इनका skill test और डॉक्यूमेंटेशन होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे ही आप लोग सी बी टी वन पास किए, ये फर्स्ट ऐसा जॉब है जो आपको वन सी बी टी में जॉब मिल जाता है। तो जैसे ही आप लोग वन सी बी टी क्वालिफाइड किए तो नेक्स्ट जो होता है वो skill test और डॉक्यूमेंटेशन। तो डॉक्यूमेंटेशन पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं जो कि आप लोग बिल्कुल जाके देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, क्योंकि इसमें most number of students description में डॉक्यूमेंटेशन में छटाते हैं और skill test में। skill test की अगर हम बात कर लें यहाँ पे तो सबसे पहले ये जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट है nfl je की बात आपके साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, nfl je के द्वारा ही सारे इन्फॉर्मेशन हम आप सभी के बीच प्रोवाइड करवा रहे हैं। जो nfl je में पहले से सेलेक्ट हो चुके हैं उनसे बात करने के बाद ये वीडियो हम बिल्कुल लाए हुए हैं। और सबसे जो प्रॉब्लम वाला बात रहता है इसमें skill test को लेकर, सभी स्टूडेंट बार-बार कमेंट करते रहते हैं कि skill test को कैसे क्वालिफाइड करें। तो जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि skill test शुरू हो चुका है, एक दो स्टूडेंट से बात करने के बाद बिल्कुल क्लियर हो चुका है। उनसे बात होने के बाद वो साफ बताए कि इसका जो skill test होता है वो एक NFL में बहुत बड़ा जो होता है वो वर्कशॉप होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोग समझ सकते हैं वर्कशॉप होता है, उसमें जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं सारे प्रोवाइड करवाए जाते हैं। और आप जिस ट्रेड से आते हैं, जैसे आपने कोई भी फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, उनमें जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लगाए हैं तो वहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले आपसे यही पूछा जाएगा कि आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। तो जैसे ही आप जैसे बोले ग्रेजुएशन मेरा है और ग्रेजुएशन में मेरा फिजिक्स ऑनर्स है, ठीक है, तो फिजिक्स ऑनर्स में जैसे तीन साल के आपने किए हैं तो उनमें से आपको पूछा जाएगा कि क्या-क्या आपने प्रैक्टिकली वहाँ से नॉलेज गेन किए हैं। तो जैसे ही आपने प्रैक्टिकली नॉलेज के बारे में बताए तो उनमें से एक से दो आपको वहाँ पे प्रैक्टिकल जो है उनके बारे में पूछा जाएगा थोड़ा बहुत, और आपको वर्कशॉप में जैसे वहाँ पे प्रैक्टिकल किए हैं उनमें से एक रिलेटेड आपको दे दिया जाएगा, बोलेगा ये आपको प्रूव करके दिखाना है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आपने फिजिक्स में न्यूटन्स रिंग के बारे में पढ़े हैं तो वो बता दिया जाएगा कि न्यूटन्स रिंग को कैसे आपको प्रूफ यहाँ पे प्रैक्टिकली करना है, तो ये आपको वहाँ पे बिल्कुल बताना पड़ेगा। जैसे इलेक्ट्रीशियन से हैं तो इलेक्ट्रीशियन में जो नॉर्टन थ्योरम होता है वो किस प्रकार प्रूफ होता है वो पूछा जाता है, और maximum question K V L K C L से पूछा जाता है, उसको किस प्रकार प्रूफ करना है वो आपको वहाँ पे दिखाना होता है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो आप लोग सुन रहे हैं बिल्कुल सही सुन रहे हैं। तो सबसे पहले skill test जो होता है वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है, और ये आपको अगर क्रैक करना है तो सबसे पहले आपने जो ग्रेजुएशन किए हैं या आईटीआई किए हुए हैं या डिप्लोमा किए हुए हैं, तो डिप्लोमा में जिस ट्रेड से आप लोग किए हुए हैं तो उनमें जितने आपके प्रैक्टिकल करवाए गए थे, जनरल नॉलेज जो भी आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवाए गए थे जो कि प्रैक्टिकली उससे रिलेटेड आपको skill test में पूछा जाएगा। कभी काल skill test में क्या किया जाता है कि किसी एक का फिगर दे देगा, उसको आपको ड्रॉ करने के लिए भी बोल सकता है। जैसे के वी एल के सी एल को बोलेगा इसको प्रूव करके आपको वहाँ पे बड़ा सा एक बोर्ड लगा हुआ रहेगा, उस पर बोलेगा इस पर आप लोग प्रूव करके दिखाइए। तो फ्रेंड्स ऐसे भी आपसे क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है। क्या skill test में भी बहुत सारे स्टूडेंट रिजेक्ट होते हैं या नहीं होते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उनके लिए साफ साफ यहाँ पे हम बताना चाहेंगे कि जी हाँ फ्रेंड्स, skill test में भी बहुत सारे स्टूडेंट रिजेक्ट होते हैं और बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन में भी रिजेक्ट होते हैं। तो सबसे पहले हम बता देना चाहते हैं कि जो skill test में रिजेक्ट होते हैं वो बिल्कुल जो स्टूडेंट कुछ नहीं पढ़े हुए हैं, जो प्रैक्टिकली नॉलेज नहीं लिए हुए हैं, वो रिजेक्ट होते हैं। नहीं तो आप लोग थोड़ा बहुत साइड से हेल्प लेकर भी, आप लोग मदद लेकर भी वहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी स्टूडेंट अभी जो skill test दे चुके हैं वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, ताकि आपके जितने भी भाई हैं जो skill test देने वाले हैं उनको भी इससे रिलेटेड हेल्प मिल सके। क्योंकि ये एक ऐसा चैनल है जिसके माध्यम से हम सभी स्टूडेंट को कनेक्ट करने का काम करते हैं, और जैसे ही कनेक्ट हुए तो वहाँ पे जो स्टूडेंट इसका पहले से ही एग्ज़ाम दे चुके हैं वो अपना यहाँ पे ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हम भी उसी का जो जेई पोस्ट का जो यहाँ पे एक्सपीरियंस होता है वही लेके आते हैं। तो आप सब भी अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर डिस्कस करें और हम सभी का कमेंट देखते हैं और प्रॉब्लम को भी जैसे ही आप सबका प्रॉब्लम आता है वो ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में लेकर आते हैं।
तो उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको NFL National fertilizer limited JE executive post job profile, salary, skill test and documentation के बारे में समझ में आ गया होगा। अब अगर हम कट ऑफ की बात कर ले तो इनका जो कट ऑफ टू टाइप से डिवाइड होता है। एक तो मेरिट लिस्ट को लेकर, एक जो होता है वो मेरिट लिस्ट को लेकर, और सेकेंड की अगर हम बात कर ले तो सेकेंड जो होता है सी बी टी वन को लेकर। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में आपको सी बी टी वन का कट ऑफ बताने वाले हैं और मेरिट लिस्ट का जो कट ऑफ है वो बिल्कुल फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम लेकर आएंगे। तब तक आप लोग क्या करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर करिए ताकि इससे जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको भी मिल सके और आपके दोस्तों को भी। तो इसमें अगर सी बी टी वन का कट ऑफ बात करें तो सभी ट्रेड का अपना अलग-अलग कट ऑफ जाता है। अगर इसमें इलेक्ट्रीशियन की अगर हम बात करें तो इस बार इलेक्ट्रीशियन का जो कट ऑफ गया है बिल्कुल फ्रेंड्स 126 वाले स्टूडेंट, ओबीसी स्टूडेंट मेरे पर कमेंट किए थे कि मेरा सिलेक्शन हो चुका है। और प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो प्रोडक्शन में 132 नंबर वाले स्टूडेंट, ओबीसी स्टूडेंट बोले मेरा यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है। तो आप लोग समझ सकते हैं इससे एक से दो नंबर कम जा सकता है। अब अगर हम जनरल की बात कर ले तो जनरल का थोड़ा सा कट ऑफ इसमें हाई जाता है। प्रोडक्शन की अगर बात कर ले जनरल का, तो जनरल का प्रोडक्शन का जो कट ऑफ जाता है 134। जी हाँ फ्रेंड्स, ये नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 134 कट ऑफ जाता है। अब अगर हम बात कर लें यहाँ पे इंस्ट्रूमेंटेशन का, तो इंस्ट्रूमेंटेशन का इस बार कट ऑफ मात्र 119 गया है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल 119 गया है। अब अटेंडेंट की अगर हम बात कर लें तो अटेंडेंट का जो कट ऑफ है वो इस बार जो कट ऑफ गया है वो सिर्फ एससी का मुझे पता है और एसटी का, एससी एसटी का जो कट ऑफ गया है वो 102 गया है। जी हाँ दोस्तों, जनरल का कट ऑफ के बारे में जो भी स्टूडेंट क्वालिफाइड हैं वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखे, जिससे कि आपके दोस्तों को भी इससे जुड़ी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि हमें nfl je की बात आपके साथ के बीच। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही nfl je से मिलने के बाद जो भी एक्सपीरियंस मुझे मिलता है, जो भी वो मेरे साथ डिस्कस करते हैं, वो सारे बात हम आपके बीच लेकर आते हैं। तो आपसे बस ये रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।